ओम जय श्री हरि विष्णु, जय माता रानी। दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, 10 सितंबर 2023 रविवार का दिन और इस दिन अजा एकादशी का व्रत रखा जाएगा। शास्त्रों के अनुसार अजा एकादशी का व्रत धारण करने से हर प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है, हर प्रकार की कामना पूर्ण होती है, भगवान श्री विष्णु का आशीर्वाद हमें प्राप्त होता है, उनकी असीम कृपा हमें प्राप्त होती है। शास्त्रों के अनुसार अजा एकादशी का व्रत धारण करने वाले व्यक्ति हर प्रकार के सुख को भोग कर अंत में विष्णु लोक को जाते हैं, वैकुंठ धाम को जाते हैं। मतलब भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। और इसलिए भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की Ekadashi, जिसे अजा एकादशी कहा जाता है, अत्यंत श्रेष्ठ फल देने वाली Ekadashi मानी गई है। और अब देखिए, अजा एकादशी जो कि अपने आप में एक अत्यंत ही श्रेष्ठ और अत्यंत ही पवित्र तिथि मानी गई है, इस दिन बहुत सारे शुभ योगों का, शुभ संयोगों का, दुर्लभ संयोगों का समागम हो रहा है। तो कल का दिन यानी कि 10 सितंबर का दिन इतना अधिक महत्वपूर्ण है कि अगर आप व्रत धारण करते हैं तो कई गुना आपको आज के दिन किए गए व्रत का फल मिलेगा। और जो भक्त व्रत नहीं कर पाते हैं किसी भी कारणवश, अगर वो आज के दिन भगवान श्री विष्णु की पूजा करते हैं, माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी सुविधा के अनुसार किसी को दान देते हैं किसी चीज़ का, तो कल के दिन किए गए हर कार्य का फल आपको कई गुना होकर मिलेगा और जन्म जन्मांतर तक इस दिन किए गए शुभ कर्मों का फल संचित रूप में आपको प्राप्त होता रहेगा। तो बहुत श्रेष्ठ है कल का दिन, बिल्कुल भी व्यर्थ नहीं गंवाना है, इस बात का ध्यान रखिए। लेकिन कल के दिन आपको भोजन बिल्कुल सात्विक रखना है और भगवान श्री विष्णु के विधि विधान से पूजा जरूर करनी है, मंत्रों का जप करना है, भगवान को पीले पुष्प अर्पित करने हैं। और हाँ, भगवान श्री विष्णु के नाम का मंत्र का स्मरण करते रहिए, भजन कीर्तन करते रहिए, ताकि कल के दिन का पूरा लाभ आपको मिल सके। और हाँ, आज की वीडियो में एक बहुत ही अचूक उपाय आपसे शेयर करने वाली हूँ जो आप सबको ज़रूर करना है। किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो, चाहे धन प्राप्ति की कामना हो, संतान प्राप्ति की कामना हो, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, स्वस्थ जीवन पाना चाहते हैं, लंबी आयु पाना चाहते हैं, या फिर समाज में, परिवार में मान प्रतिष्ठा की कामना है आपको, तो ये उपाय आपके लिए एक वरदान की तरह है। Ravi Pushya Yog में ही ये उपाय किया जा सकता है। और हाँ, बहुत सारे भक्त हैं जो कि हमेशा अक्सर लिखते रहते हैं कमेंट बॉक्स में कि पहले वो पूजा पाठ बहुत अधिक करते थे लेकिन अब नहीं कर पाते हैं, पूजा पाठ में मन नहीं लगता है। अगर आपका आध्यात्म में मन नहीं लगता है तो इस उपाय को ज़रूर कीजिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में सूर्य कमजोर है, किसी भी प्रकार से सूर्य के कमजोर होने की वजह से आपको दिक्कतें आ रही हैं जीवन में, तो आप इस उपाय को कीजिए, आपका सूर्य मजबूत होगा और हर प्रकार की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। देखिए, अगर मैं एक लाइन में इस उपाय के बारे में कहूँ तो शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि इस उपाय को करने से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों पदार्थों की प्राप्ति की जा सकती है। मतलब जैसी भक्तों की भावना होती है उसी के अनुसार उसको फल मिलता है।
और बहुत छोटा सा उपाय है, बहुत आसानी से आप कर पाएंगे और एक भी रुपया आपका इसमें लगने वाला नहीं है, मतलब बिना खर्चे का उपाय और बहुत अधिक लाभ देने वाला उपाय है। तो उपाय कब करना है, कैसे करना है, ये सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो बात करेंगे उपाय के बारे में, लेकिन उससे पहले जानते हैं Ekadashi के शुभ मुहूर्त के बारे में। देखिए, भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की Ekadashi तिथि प्रारंभ हो रही है 9 सितंबर को शाम को 7:17 पर और समाप्त होगी 10 सितंबर को रात्रि 9:28 पर। तो 10 सितंबर को रविवार के दिन हम Ekadashi का व्रत धारण कर रहे हैं। और बात करें पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में तो द्वादशी तिथि बहुत महत्वपूर्ण होती है पारण के लिए और द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 10 सितंबर को रात्रि में 9:28 पर और द्वादशी तिथि समाप्त होगी 11 सितंबर की रात्रि में 11:52 पर। और हरिवासर की समाप्ति का समय रहेगा 11 सितंबर को सुबह 4:04 पर। सूर्योदय काल का समय रहेगा सुबह 6:04 पर। तो 11 सितंबर को एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा। 11 सितंबर 2023 सोमवार के दिन सुबह 6:04 से सुबह 9 बजे तक आप अपना व्रत खोल सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। और हाँ, जो भी भक्त Ekadashi का व्रत धारण करते हैं उनके लिए बहुत आवश्यक है पारण के शुभ मुहूर्त का ध्यान रखना, क्योंकि अगर हम शुभ मुहूर्त में अपना व्रत नहीं खोलते हैं तो हमारे किए गए व्रत का संपूर्ण फल हमें नहीं मिलता। इसलिए जब हम Ekadashi का व्रत करते हैं तो पारण का शुभ मुहूर्त हमेशा ध्यान रखना चाहिए। और हाँ, Ekadashi की पूजा विधि की वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखा है अब तक तो ज़रूर देख लीजिए। और अब बात करें Ravi Pushya Yog के बारे में तो देखिए, Ravi Pushya Yog का प्रारंभ होगा 10 सितंबर को शाम 5:06 पर और Ravi Pushya Yog समाप्त हो रहा है 11 सितंबर को सुबह 6:15 पर। मतलब Ravi Pushya Yog का प्रारंभ शाम को 5:06 पर हो जाएगा। और ये बहुत ही शुभ है क्योंकि पूरी रात्रि जो हम भजन कीर्तन करते हैं, रात्रि जागरण करते हैं, पूजा आराधना करते हैं Ekadashi के दिन, उसका फल आपको कई जन्मों तक प्राप्त होगा। बहुत ही श्रेष्ठ मुहूर्त है ये। और इसके साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग का समय रहेगा शाम को 5:06 से प्रारंभ होने का और समाप्त होगा 11 सितंबर को रात्रि में 8 बजे।
तो सर्वार्थ सिद्धि योग पूरी रात्रि रहने वाला है, अगले दिन पूरे दिन रहने वाला है। और सर्वार्थ सिद्धि योग का महत्व आप सभी जानते हैं। इस योग में किया गया कोई भी कार्य सिद्ध हो जाता है। आप अगर कोई भी मंत्र जप करते हैं तो उस मंत्र में आपको सिद्धि मिल जाती है। कोई दान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो उसका फल आपको कई गुना मिलता है। और हाँ, 10 सितंबर को पूरे दिन बुधादित्य योग भी रहेगा। तो ये इतने सारे शुभ योग जो आपको प्राप्त हो रहे हैं, इस दिन आप जो Ekadashi का व्रत धारण करेंगे उसका फल तो आपको कई गुना मिलेगा ही। इसके साथ जो भक्त व्रत नहीं भी कर रहे हैं, अगर वो पूजा पाठ करते हैं, दान इत्यादि करते हैं, तो उन्हें भी आज के दिन किए गए दान का और पूजा पाठ का कई गुना फल प्राप्त होगा। और अब जानते हैं Ravi Pushya Yog का एक बहुत ही श्रेष्ठ और शास्त्रों में वर्णित उपाय। देखिए, शास्त्रों के अनुसार बिल्व वृक्ष की जड़ अगर Ravi Pushya Yog में धारण की जाती है तो किसी भी प्रकार की आपकी कामना हो निश्चित ही पूर्ण होती है। किसी भी प्रकार की कामना जो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, चारों पदार्थों की प्राप्ति हो जाती है बिल्व वृक्ष की जड़ धारण करने से। क्यों हो जाती है? क्योंकि बिल्व वृक्ष की जड़ धारण करने से सूर्य मजबूत होता है। आप सभी जानते हैं सूर्य ग्रहों के राजा होते हैं और इस जड़ को धारण करने से सूर्य मजबूत होते हैं, सूर्य प्रसन्न होते हैं, तो फिर आपके जीवन की किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान हो जाता है। दूसरा, बिल्व वृक्ष जो कि माना जाता है कि माँ लक्ष्मी का वास इस वृक्ष में माना गया है, माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है बिल्व का वृक्ष। एक और कारण है, आप सब जानते हैं भगवान शिव जिनको बिल्व वृक्ष अत्यंत प्रिय है, शिव का वास माना जाता है बिल्व वृक्ष में। तो एकमात्र बिल्व वृक्ष की जड़ धारण कर लेने से आपको भगवान सूर्य की कृपा भी प्राप्त हो जाती है, भगवान शिव की भी कृपा प्राप्त हो जाती है और माँ लक्ष्मी की कृपा भी आपको प्राप्त हो जाती है। क्योंकि धन के बिना तो देखिए कुछ भी संभव नहीं है, इसलिए माँ लक्ष्मी की कृपा मिलना अत्यंत आवश्यक है। तो ये एक पेड़ है जो आपको हर प्रकार की समस्याओं से मुक्ति दिला सकता है। अब आपको करना क्या है, देखिए, जब किसी भी वृक्ष की जड़ हम धारण करते हैं, वृक्ष की जड़ लेकर आते हैं, तो सबसे पहले उस वृक्ष को निमंत्रण दिया जाता है। अब शास्त्रों के अनुसार एक दिन पहले निमंत्रण देना चाहिए, लेकिन मान लीजिए कि आप ये वीडियो कल देख रहे हैं, तब आप क्या करेंगे, हम शाम को जड़ लेकर आएंगे, शाम को 5:06 के बाद। लेकिन उससे पहले दिन में आप किसी भी समय चले जाइए और वृक्ष को निमंत्रण देने के लिए जो सामग्री आपको चाहिए, एक सुपारी चाहिए, एक सिक्का चाहिए और थोड़े से अक्षत चाहिए और जल चाहिए। अब देखिए, जल थोड़ा ज़्यादा लेकर जाइए, मतलब पर्याप्त मात्रा में लेकर जाइए, क्योंकि बिल्व वृक्ष की जो जड़ होती है थोड़ी सी कठोर होती है। थोड़ा अधिक मात्रा में जल जब हम जड़ के अंदर डालते हैं तो जड़ के पास की जो मिट्टी होती है वो गीली हो जाती है और इसके बाद जड़ निकालना आसान हो जाता है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा ज़्यादा मात्रा में जल डालना है वृक्ष की जड़ में। अच्छा, एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, बिल्व का वृक्ष फलदार होना चाहिए, मतलब उसमें फल लगे हों, इस बात का ध्यान रखिए। ऐसा नहीं कि किसी गमले में आपने बिल्व का वृक्ष लगा रखा है और उसमें से आप जड़ लेंगे तो फिर बात नहीं बनती है। देखिए, फल वाले जो वृक्ष होते हैं उनका फल भी आपको बहुत अधिक मिलता है। तो किसी ऐसे वृक्ष को ढूंढिए जिसमें फल लगे हों, पुराना वृक्ष हो, बेशक वो छोटा सा ही वृक्ष हो, लेकिन उसमें फल जरूर हो, इस बात का ध्यान रखिए। और जब आप वृक्ष देवता को निमंत्रण देने जाते हैं तो सबसे पहले जड़ में आपको जल देना होता है। दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम कीजिए। आपके हाथ में जो सिक्का है, सुपारी है, अक्षत है, वो वृक्ष की जड़ में डाल दीजिए। और इसके बाद पूरे श्रद्धा भाव से, पूरे विश्वास के साथ अपने हाथ जोड़कर वृक्ष देवता को प्रणाम करके उनसे प्रार्थना कीजिए, हे वृक्ष देवता, मैं आपकी जड़ को अपने घर ले जाना चाहता हूँ, उसे धारण करना चाहता हूँ या फिर अपने घर में स्थापित करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। और हाँ, जिस भी मनोकामना से आप ये उपाय करना चाहते हैं, अपनी मनोकामना वहीं वृक्ष के पास वृक्ष देवता को प्रणाम करके कहिए। उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपकी परेशानियों से आपको मुक्ति मिले, आपकी कामना पूर्ण हो, आपके ऊपर उनकी कृपा हो। प्रार्थना करने के बाद आप अपने घर आ जाएंगे। फिर इसके बाद शाम के समय जब 5:06 पर Ravi Pushya Yog प्रारंभ हो रहा है, उसके बाद आपको जाना है। और हाँ, एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आप सभी जानते हैं कि शाम को सूर्यास्त होने के बाद कोई भी वृक्ष नहीं काटना चाहिए। ऐसे में आपको क्या करना है, सूर्यास्त होने से पहले आप वृक्ष की जड़ लेकर अपने घर चले आइए। और सूर्यास्त का समय है शाम को 6:30 पर, तो ये लगभग 1.5 घंटे का समय है जिस समय में आप वृक्ष की जड़ अपने घर लेकर आ जाएंगे। और हाँ, वृक्ष की जड़ जब आप काटते हैं तो आपको ध्यान रखना है, कोई भी चाकू का प्रयोग नहीं करना है, किसी भी धारदार चीज़ का, लोहे की चीज़ का प्रयोग आपको नहीं करना है। अब आप कहेंगे कि जड़ कटेगा कैसे? देखिए, कोई भी नुकीली लकड़ी, जैसे एक लकड़ी ले लीजिए, उसकी नोक बना लीजिए, मतलब थोड़ी सी नुकीली हो जाए, और पानी आप थोड़ी ज़्यादा मात्रा में जब जड़ में डालते हैं तो इससे भी जड़ थोड़ी सी गीली हो जाती है, मिट्टी गीली हो जाती है, तो आप लकड़ी से भी बहुत आसानी से काट सकते हैं। लेकिन गलती से भी चाकू या फिर कोई कुल्हाड़ी, धारदार चीज़ का प्रयोग नहीं करना है। अगर आप ऐसी चीज़ों का प्रयोग करते हैं तो फिर इस जड़ का प्रभाव आपके लिए उल्टा हो सकता है, तो ऐसा भूल कर भी मत कीजिए। लकड़ी से ही काटना है। जड़ के पास से मिट्टी हटाकर थोड़ी सी जड़ आपको लानी है, मतलब आपको जितने की ज़रूरत है आप उतना ही जड़ लेंगे। और घर लाकर घर के मंदिर में एक दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। इसके बाद धूप दीप प्रज्वलित करके धूप दीप दिखाकर उस जड़ का पंचोपचार विधि से पूजा कर लीजिए। और हाँ, इसके बाद वहीं बैठकर आपको भगवान सूर्य के मंत्रों का जप करना है। सूर्य का प्रतीक माना जाता है बिल्व का वृक्ष, इसलिए सूर्य के मंत्र का ही जप किया जाता है इस जड़ी को सिद्ध करने के लिए। तो भगवान सूर्य का कोई भी मंत्र आप जप सकते हैं, जैसे कि ओम घृणी सूर्याय नमः या फिर ओम सूर्याय नमः, ओम ह्रीं सूर्याय नमः। इनमें से किसी भी एक मंत्र को लीजिए और कम से कम 5 माला आपको इस मंत्र का जप करना है ताकि जड़ी सिद्ध हो जाए। और हाँ, इस मंत्र को जपने के लिए आप रुद्राक्ष की माला ले सकते हैं। अब मान लीजिए आपके पास रुद्राक्ष की माला नहीं है या फिर माला से जप नहीं करना चाहते हैं, तो ऐसे ही थोड़ी देर तक बिना माला के भी आप चाहें तो 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार, समय के अनुसार आप यथासंभव जप कर लीजिए।
इसके बाद भगवान से प्रार्थना करके आप इस जड़ को धारण करेंगे। धारण कैसे करना है आपको, देखिए, या तो आप एक ताबीज ले सकते हैं, तांबे की ताबीज ले लीजिए और उसी में आप ये जो जड़ लेकर आए हैं भर दीजिए और फिर लाल धागे में बांधकर अपने गले में धारण कर लीजिए। एक दूसरा तरीका है, लाल रंग का कपड़ा ले लीजिए, उसी कपड़े में इस जड़ी को सिल दीजिए और लाल धागे से ही सिलना है, इस बात का ध्यान रखिए, और लाल धागे में ही इसको धारण करना है, ये भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि सूर्य का यंत्र, सूर्य की जड़ी हमेशा लाल रंग के धागे में, लाल रंग के वस्त्र में ही धारण की जाती है। तो आप चाहें तो तांबे का ताबीज लेकर उसमें भर सकते हैं या फिर आप चाहें तो लाल रंग के कपड़े में बांधकर भी धारण कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने गले में धारण कर सकते हैं या फिर अपने दाहिने हाथ में धारण कर सकते हैं। इस जड़ को बच्चे भी धारण कर सकते हैं, बड़े भी धारण कर सकते हैं, पुरुष भी धारण कर सकते हैं, स्त्रियां भी धारण कर सकती हैं। लेकिन जो भी इसे धारण करेगा, नियम एक ही होता है, अपने दाहिने हाथ में धारण करें या फिर गले में धारण करें। बच्चों की शिक्षा अगर कमजोर है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, स्मरण शक्ति कमजोर है, तो ऐसे में आप बच्चों को ये जड़ धारण करवा सकते हैं, इससे उनकी पढ़ाई अच्छी हो जाती है। नौकरी में, व्यापार में सफलता पाना चाहते हैं तो ये उपाय आपके लिए रामबाण उपाय है। और सबसे बड़ी बात, इस उपाय को करने के लिए आपको अपनी जन्म कुंडली दिखाने की आवश्यकता नहीं होती है, ये कोई भी कर सकता है, सबके लिए समान फल मिलता है इस उपाय को करने से। अब जैसे कि एक प्रश्न महिलाओं का आ सकता है कि क्या हम इसे धारण करते हैं तो पीरियड्स में इसे उतारना पड़ेगा। देखिए, पीरियड्स एक नेचुरल प्रोसेस है, तो इसमें इतना परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कोई भी जड़ अगर आप धारण करते हैं, कोई भी यंत्र धारण करते हैं तो उतारने की आवश्यकता नहीं होती है। और अब एक और चीज़, जैसे कि अगर आप इस जड़ को धारण करते हैं, इसका ज़्यादा प्रभाव पाना चाहते हैं, शीघ्र फल पाना चाहते हैं, तो प्रतिदिन भगवान सूर्य के मंत्रों का जप कीजिए। सूर्य भगवान को जल अवश्य दीजिए। हर रोज सुबह उठकर तांबे के पात्र में जल भरकर उसमें रोली, अक्षत और पुष्प डालकर सूर्य भगवान को ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करते हुए और भगवान के दर्शन करते हुए उनको जल दीजिए। उगते हुए सूर्य को जल देने से आपका सूर्य मजबूत होता है और सूर्य से संबंधित सभी परेशानियां समाप्त होती हैं। आप चाहें तो प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं या फिर सुन भी सकते हैं अगर आपके पास समय नहीं है तो। अगर आप संस्कृत में नहीं पढ़ पाते हैं तो हिंदी में भी आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ आप पढ़ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करने से इस जड़ का फल आपको बहुत अधिक प्राप्त होता है। तो कल का दिन इतना श्रेष्ठ है, उम्मीद करती हूँ आप इस उपाय को जरूर करेंगे। किसी भी प्रकार की परेशानी हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, इस उपाय को अगर आप विश्वास से करते हैं, श्रद्धा भाव से करते हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी कामना पूर्ण न हो, आपकी परेशानी दूर न हो। रिजल्ट कब तक देखने को मिल जाता है? मात्र 40 दिन में। 40 दिन में आपको इसका प्रभाव देखने को मिलने लग जाता है, मतलब आपको अनुभव होने लगेगा कि आपके जीवन में परिवर्तन हो रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप 40 दिन बाद इस जड़ को उतार कर रख देंगे, ऐसा मत कीजिएगा। एक बार आपने धारण कर लिया है तो कुछ समय तक आप इसे धारण करके रखिए। आप चाहें तो बहुत लंबे समय तक भी धारण कर सकते हैं। और हाँ, बीच बीच में जैसे कि कभी भी Ravi Pushya Yog आता है या फिर गुरु पुष्य योग आता है, उस समय में आप उतार कर अपने हाथ से या गले से इसे गंगा जल से धोकर और धूप दीप दिखाकर फिर से धारण कर लेते हैं। ये वापस से उतना ही फल देने वाला बन जाता है। तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, इस उपाय को कीजिए, हर प्रकार की परेशानी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।